हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश राव, आप सभी का फिर से मैं कणों पे स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप एक एयरटेल रिटेलर हो और अगर आप यहाँ पे एयरटेल का मित्रा ऐप एप्लीकेशन का यूज़ करके यहाँ पर एयरटेल का सिम चालू करते हो तो आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, साथ ही साथ हेल्पफुल और नॉलेजफुल भी होने वाला है। जैसा कि आपने ऊपर थंबनेल पे देखा, यहाँ पर आपने बिल्कुल ही सही देखा, सिम नहीं चालू करने पर कितने दिनों में होता है सिम खराब। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपने बिल्कुल ही सही सुना, सिम भी यहाँ पर जो है ख़राब होता है। अगर आप यहाँ पर सिम ले लेते हो डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट पे सिम चालू करने के लिए, एक सिम चालू करने के जगह पे दो सिम लेते हो, दो सिम चालू करने के जगह पे तीन सिम लेते हो, तीन सिम चालू करने के जगह पे यहाँ पर चार पाँच ले लेते हो, या फिर यहाँ पर कह लें कि झूठ मूठ का यहाँ पर जो है सिम चालू करने के वजह से यहाँ पर जो है आप अपना शॉप पे बहुत सारा यहाँ पर जो है सिम एक्स्ट्रा पहले से लेकर रख लिए हो, ताकि यहाँ पर ग्राहक आए और वो सिम कार्ड को यहाँ पर आप चालू कर पाओ। लेकिन आपको ये गलती नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर जो है सिम कार्ड भी ख़राब होता है। जो यहाँ पर आपको डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट से यहाँ पर आपको ब्लैंक सिम मिलता है, वो सिम कार्ड भी यहाँ पर जो है ख़राब होता है, उसका भी यहाँ पर जो है सिम कार्ड का एक्सपायरी डेट होता है। यहाँ पर आपने देखा होगा सिम कार्ड जो आपको मिलता है डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट से, वो यहाँ पर जो है कम दिया जाता है डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट से ही, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर वो सिम कार्ड को आप नहीं चालू करोगे तो यहाँ पर जो है वो सिम कार्ड का यहाँ पर जो है एक्सपायर हो जाएगा, और वो सिम कार्ड एक्सपायर होने के बाद यहाँ पर जो है डिस्ट्रीब्यूटर को भी लॉस होगा, उसका यहाँ पर कंपनी को भी लॉस होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है सिम कार्ड बनाने में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट गिरता है। लेकिन यहाँ पर जो है आपको तब भी यहाँ पर जो है सिम कार्ड यहाँ पर कह लें यहाँ पर जो है फ्री में सिम कार्ड मिलता है, या यहाँ पर जो है किसी किसी जगह पे यहाँ पर जो है पैसा भी लगता है सिम कार्ड का। जो यहाँ पर आपको एमएनपी सिम मिलता है वो तो यहाँ पर आपको फ्री में भी दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर जो न्यू सिम कार्ड होता है वो सिम कार्ड का यहाँ पर आपको पाँच रुपया यहाँ पर चार्ज लगता है। लेकिन ये जो है सिम कार्ड बनाने में यहाँ पर आपको पाँच रुपया चार्ज नहीं लगता है, वो यहाँ पर एक सिम कार्ड बनाने में यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर खर्च होता है। लेकिन हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे कि यहाँ पर जो है सिम कार्ड बनाने में कितना खर्च लगता है। आज हम बात करेंगे कि जो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट से आपको सिम मिलता है वो सिम कार्ड का कितने दिनों का यहाँ पर जो है एक्सपायरी डेट होता है, कितने दिनों तक वो सिम कार्ड यहाँ पर काम करता है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो है दो तरह का सिम मिलता है। यहाँ पर आपको जो पहला सिम मिलता है वो यहाँ पर आपको मिलता है नंबर वाला, और दूसरा यहाँ पर आपको ब्लैंक सिम, जिससे कि यहाँ पर आप जो है सिम को अपग्रेड करते हो, या यहाँ पर कह लें एमएनपी पोर्ट करते हो, एमएनपी पोर्ट करते हो, या यहाँ पर कह लें कि यहाँ पर आप जो है वो सिम कार्ड का यूज करके यहाँ पर आप सिम स्वैप भी करते हो। जैसा कि चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ वो दो सिम, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे हाथों में यहाँ पर दो सिम है, दो अलग अलग आपको यहाँ पर जो है कलर में पैकेट भी देखने को मिलता होगा। बहुत सारा जगह में यहाँ पर जो है पैकेट सेम रहता है, पैकेट से यहाँ पर आपको ध्यान नहीं देना है, यहाँ पर जो आपको ध्यान देना है वो यहाँ पर आपको इस जगह पे ध्यान देना होगा। यहाँ पर आपको प्रीपेड अगर लिखा हुआ है और पीछे यहाँ पर आपको नंबर मेंशन है, साथ ही साथ सिम नंबर मेंशन है और I M A C जो नंबर होता है सिम कार्ड का वो यहाँ पर आपको मेंशन है। यानी कि यहाँ पर आपको अगर मोबाइल नंबर मेंशन है सिम नंबर, तो यहाँ पर आपको जो है ये प्रीपेड सिम होता है।
और ये प्रीपेड सिम यहाँ पर जो आप चालू करते हो न्यू सिम, वो यहाँ पर काम करता है। तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं जो दूसरा पैकेट दिखा रहा हूँ आप देख सकते हो ये पैकेट अलग है, लेकिन यहाँ पर आपको पैकेट को ध्यान नहीं देना है, मैंने आपको पहले भी बता दिया है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा MNP अपग्रेड और सिम स्वैप। साथ ही साथ यहाँ पर जो है आप यहाँ पर ये सिम कार्ड CYN भी कहते हैं इसे नाम, और किसी किसी जगह पे इसे ब्लैंक सिम भी कहते हैं। जैसे कि आप सभी लोग जानते ही होंगे यहाँ पर आपको जो ये सिम कार्ड होता है वो ब्लैंक होता है, आप इससे बहुत सारा काम कर सकते हो, यानी कि ये ऑल इन वन यहाँ पर काम करता है। तो यहाँ पर हम आपको बता देते हैं कि ये दोनों जो सिम कार्ड है उसका यहाँ पर जो एक्सपायरी डेट होता है वो यहाँ पर आपको कंपनी की ओर से अलग अलग यहाँ पर दिया जाता है एक्सपायरी डेट। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये सिम कार्ड का, जिसमें यहाँ पर आपको नंबर मेंशन होता है, जिसमें यहाँ पर जो आपको मोबाइल नंबर और सिम नंबर मेंशन होता है। वो सिम कार्ड का यहाँ पर जो एक्सपायरी डेट होता है, जो यहाँ पर आपको ख़राब होने का यहाँ पर जो समय होता है वो यहाँ पर होता है छः महीने का। अगर आप यहाँ पे छः महीने के अंदर अगर आप ये सिम कार्ड को एक्टिवेट नहीं करते हो, चालू नहीं करते हो, तो यहाँ पर आपको जो है ये सिम कार्ड यहाँ पर आपका काम नहीं करेगा, ये सिम कार्ड एक्सपायर हो जाएगा, सिस्टम से ये सिम कार्ड को जो है हटा दिया जाता है कंपनी से। तो चलिए यहाँ पर हम बात कर लेते हैं अब दूसरे नंबर पे यहाँ पर ऑल इन वन CYN, जिसे हम कहते हैं ब्लैंक सिम। ये ब्लैंक सिम कार्ड का यहाँ पर जो समय होता है, जो एक्सपायरी डेट होता है, वो यहाँ पर एक साल के लिए होता है। आप उसका जो है डेट को भी चेक कर सकते हो। यहाँ पर आप जो है देख सकते हो नीचे यहाँ पर आपको सिम नंबर के जस्ट नीचे यहाँ पर आपको एक्सपायरी डेट भी देखने को मिलेगा। पैकेट डेट और एक्सपायरी डेट दो तरह का यहाँ पर आपको डेट मेंशन होता है। पहला जो आपको मेंशन होगा इसमें डेट पैकेट डेट की किस डेट को आपका जो है ये सिम कार्ड पैकेट हुआ है, यानी कि ये जो है बना है। और दूसरा यहाँ पर आपको रहेगा एक्सपायरी डेट कि ये सिम कार्ड कब तक आपका जो है काम करेगा और उसके बाद यहाँ पर ये नहीं काम करेगा, ख़राब हो जाएगा। तो वो आपको जो एक्सपायरी डेट होगा उससे पहले पहले यहाँ पर आपको जो है सिम कार्ड को चालू कर लेना है। अगर आप ये चालू कर लेते हो तो सिम कार्ड नहीं ख़राब होगा, सिम कार्ड यहाँ पर काम कर जाएगा। नहीं तो अगर आप जो है एक्सपायरी डेट से पहले अगर आप ये नहीं करते हो तो यहाँ पर आपको जो है सिम कार्ड ख़राब हो जाएगा और यहाँ पर आपको पाँच रुपया तो लॉस होगा ही होगा। लेकिन यहाँ पर जो है डिस्ट्रीब्यूटर का और कंपनी का खास करके यहाँ पर भारी लॉस होगा। तो आपको ये ध्यान देना है अगर आप एक रिटेलर हो और आप यहाँ पे सिम कार्ड चालू करते हो। तो आज के इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला था सिम कार्ड का एक्सपायरी डेट को लेकर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर दें। और अगर आपको वीडियो से रिलेटिव किसी प्रकार का सवाल सुझाव हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर, साथ ही साथ मैंने अपना सोशल मीडिया का लिंक दे रखा है, तो आप अपने भाई को वहां पर जाकर लाइक फॉलो कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए वीडियो इतना ही, फिर मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और जय हिंद।